दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही बड़े laptop के बारे में। बड़ा मतलब बजट से भी बड़ा, बहुत बड़ा, बहुत महंगे laptop के बारे में बात करेंगे, जो कि एमएसआई का raider G E seven eight H X model है। और सबसे पहले हम प्राइस ही आपको बता देते हैं, इसका प्राइस पांच लाख और साढ़े पांच लाख के बीच में आता है। चार लाख से स्टार्ट होकर के साढ़े पांच लाख तक ये जाता है। आखिर में ये पांच साढ़े पांच लाख वाले laptop के अंदर है क्या, ये जानना बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि क्या क्यों है ये इतना महंगा, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। लेना नहीं लेना ये जरूरी नहीं है कि हम हर चीज को खरीद पाएं, उसी के बारे में जानें। जानकारी लेने में कोई बुराई नहीं है। वीडियो को अंत तक देखें, हम समझेंगे कि आखिर में ये इतना महंगा है क्यों, क्या है इसके अंदर खास बात, क्या सोने चांदी लगे हुए हैं, हीरे मोती लगे हुए हैं जो पांच साढ़े पांच लाख रुपए का हम laptop खरीदेंगे? नहीं, एक्चुअल में क्या है हम लोग समझेंगे। समझने की वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें, और पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इस टाइप की वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। आइए दोस्तों, हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि इसके अंदर एक्चुअल में क्या-क्या ऐसा लगा हुआ है। सबसे पहले हम लोग प्रोसेसर की ही बात कर लेते हैं कि इसमें प्रोसेसर कौन सा लगा हुआ है जो पांच लाख रुपए हमको देने पड़ेंगे। तो एक्चुअली इसके अंदर कंपनी ये कोशिश की हुई है कि इसके अंदर जो भी पार्ट्स लगे हुए हैं वो समय के हिसाब से इस वक्त के जो सबसे लेटेस्ट हैं उससे ऊपर अभी कोई नहीं बना हुआ है, वो सारी चीजें इसके अंदर लगी हुई है। अगर laptop प्रोसेसर की अगर हम बात करें तो इसके अंदर इंटेल का कोर आई नाइन का one three nine eight zero H X लगा हुआ है, यानी कि तेरह नौ सौ अस्सी एच एक्स लगा हुआ है, जो कि 24 कोर 32 थ्रेड का प्रोसेसर है और 5.6 तक मैक्स बूस्ट में ये जाता है। आप समझ सकते हैं कितना पावरफुल ये जो है प्रोसेसर हो सकता है। ये बहुत ही हाई एंड प्रोसेसर जो है laptop का जो कि इसके अंदर लगा हुआ है। इसकी बेस पावर जो है वो 55 वाट है, जो कि बेस पावर है, और, और मैक्सिमम टर्बो के अंदर जो है ये 155 वाट तक जाता है। आप सोच सकते हैं कि कितना पावरफुल ये laptop हो सकता है जिसके अंदर ये प्रोसेसर लगा हुआ है। इतना ही नहीं, और भी हम बात करते हैं कि इसके अंदर और क्या-क्या लगा हुआ है जो इस laptop को इतना खास बना रहा है, इतना महंगा बना रहा है। तो वन बाय वन हम लोग इसके अंदर समझते हुए चलते हैं। सबसे पहले कि इसके अंदर प्री इंस्टॉल्ड विंडोज 11 के साथ में ये आएगा लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में। वो तो अब जो है तीस हजार के भी laptop के अंदर आ रहा है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। बाकी की अगर हम बात करें, इस प्राइस के अंदर बैग भी साथ में आ रहा है क्योंकि इसका साइज थोड़ा सा अलग है। डिस्प्ले, अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो इसके अंदर 43 सेंटीमीटर यानी कि 17 इंच का इसके अंदर डिस्प्ले लगा हुआ है। ये बड़ा laptop है।
और क्यू एच डी प्लस का डिस्प्ले लगा हुआ है, जिसका रेजुलेशन है पच्चीस साठ इंटू सिक्सटीन हंड्रेड, यानी कि क्यू एच डी इसके अंदर डिस्प्ले लगा हुआ है, जो कि बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस देने वाला है। बाकी जिसका 240 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, गेमिंग में कहीं पर भी कोई कंप्रोमाइज नहीं किया हुआ है और 100% DCI-P3 है, यानी कि आप इस पर ग्राफिक डिजाइनिंग्स वगैरह भी कर सकते हैं। कलर एक्यूरेसी भी बहुत ही गजब मिलने वाली है। आईपीएस पैनल के साथ में ये आता है। और बाकी मेमोरी की अगर हम बात करें तो इसके अंदर जो है बत्तीस जीबी का मेमोरी लगा हुआ है और टू टीबी का M dot two N B M B S S D लगी हुई है। जेन फोर की एस एस डी इसके अंदर लगी हुई है और डी डी आर फाइव का ड्यूअल चैनल रैम लगा हुआ है। ये एक बहुत बड़ी बात है, यानी कि हर चीज बिल्कुल भी टॉप नॉच रखा हुआ है। अब मेन बात, अगर हम ग्राफिक की बात करें तो ये भी बहुत ही टॉप लेवल का ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है। इसके अंदर एनवीडिया जीफोर्स आर टी एक्स चालीस नब्बे का G D D R six sixteen G B का ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है और किलर जीबी लाइन लगा हुआ है। टू पॉइंट फाइव जीबी वाला इसके अंदर जो है ईथरनेट पोर्ट देखने को मिल जाता है। वाईफाई सिक्स ई जो कि सबसे टॉप लेवल है और उसके साथ में ब्लूटूथ वी फाइव पॉइंट थ्री, सब कुछ बिल्कुल भी लेटेस्ट है gaming laptop के अंदर। वेट इसका 3.1 केजी है, भारी भरकम बड़ा laptop ये जो है हो सकता है। कीबोर्ड की बात करें तो आरजीबी कीबोर्ड के साथ में, बाकी फ्रंट पर इसके लाइटों से बिल्कुल भी भर रखा है और इसका एक एक इंडिविजुअल कीज जो है आरजीबी है, यानी हर कीज को आप अपने हिसाब से सेट कर पाएंगे। बिल्कुल भी जो कीज जैसा उसको हाईलाइट करना चाहते हैं उस हिसाब से ये बिल्कुल भी आप इसको जो है हाईलाइट कर पाएंगे। कैमरा इसके अंदर आईआर कैमरा लगा हुआ है फुल एचडी वाला, जो फुल एचडी 30 एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकता है या फिर वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं। इसके अंदर माइक्रोफोन इंक्लूडेड है, वो तो सब में ही होता है। इसके अलावा अगर हम पोर्ट्स की इसके अंदर बात करें तो एक इसके अंदर टाइप सी यूएसबी 3.2 जेन 2 का लगा हुआ है, जिसके अंदर डिस्प्ले भी आउट होता है। इसके अलावा जो दूसरा टाइप सी है वो थंडरबोल्ट 4 है, यानी कि बहुत सारे डिस्प्ले को जोड़ना है तो उसके लिए आप जो है इसके अंदर आप जोड़ सकते हैं, डॉकिंग स्टेशन लगा सकते हैं, यूज कर सकते हैं। और एक जो है यूएसबी टाइप सी के अंदर यूएसबी 3.2 जेन 2 का एक मिल जाता है, उसके अंदर भी डिस्प्ले पोर्ट आउट हो रहा है, यानी कि सारे यूएसबी टाइप सी के अंदर से आप डिस्प्ले आउट कर सकते हैं। डायरेक्टली इस पर से जो है तीन डिस्प्ले आप चला सकते हैं। विथ पीडी चार्जिंग के साथ में भी आ रहा है। उसके अलावा एक जो है यूएसबी टाइप ए 3.2 जेन 1 मिल रहा है और एक जो है यूएसबी टाइप ए का यूएसबी 3.2 जेन 2 का भी मिल रहा है। और इसके अलावा एसडी कार्ड रीडर मिल रहा है एक, और एक जो है एचडीएमआई 2.1 यानी कि एट के सिक्सटी हर्ट्ज की वीडियो जो है आउट कर सकता है और फोर के वन ट्वेंटी हर्ट्ज की वीडियो जो है आप इस पर एंजॉय कर सकते हैं, देख सकते हैं। आर जे फोर्टी फाइव का एक पोर्ट है। कमाल का हर चीज से मतलब बहुत ही हाई एंड जिसका पैसा फट रहा है, पैसे का कोई इशू नहीं है, वो लोग इसको खरीद सकते हैं। बाकी टू ईयर की ऑन साइड वारंटी मिल जाती है एमएसआई के तरफ से। बहुत ही हाई एंड laptop ये है, जिन लोगों का पैसे का कोई इशू नहीं है। मैं सोच रहा था कि कौन भी लोग खरीदते होंगे, लेकिन इसके खरीदने के बाद लोगों ने रिव्यू भी दिया हुआ है, लोग इसको खरीद रहे हैं। फरवरी में आया है लेकिन लोग इसको खरीद रहे हैं, तो कहीं ना कहीं पैसे वालों की भी इंडिया के अंदर कमी नहीं है। लोग हर तरह के हैं, हर मॉडल को लोग पसंद करते हैं, लेकिन यही मॉडल जो है आज के दो साल बाद खरीदेंगे तो बहुत ही सस्ता मिलेगा, लेकिन फिलहाल आज के रेट में तो ये बहुत ही कॉस्टली है। बाकी लुक्स जो है ये बहुत ही बेहतरीन फील दिलाता है गेमिंग्स का, और कीज वगैरह की क्या कहने, बहुत अलग सा है ही। बाकी आरजीबी लाइट्स वगैरह हर चीज बिल्कुल भी बहुत ही अच्छा फील आपको दिलाने वाला है। तो इस तरीके का ये laptop है जो कि दो तीन वेरिएंट का मैं लिंक दे रहा हूं, वो आप जो है जाकर के देख सकते हैं उस पर क्लिक करके। अभी फिलहाल इस वक्त की प्राइस की अगर मैं बात करूं तो जिस मॉडल की हम लोग बात किए हैं यह पांच लाख पैंतीस हजार का, इससे थोड़ा सा डाउन में आप जाएंगे तो वो आपको पड़ जाएगा चार लाख सैंतालीस हजार का। उसके अंदर सब कुछ जो है आपको सेम ही चीज मिलने वाला है, बस इसके अंदर ग्राफिक कार्ड चेंज हो जाएगा। इसके अंदर जो है जो ग्राफिक कार्ड है वो एनवीडिया का जियो फोर्स आरटीएक्स चालीस अस्सी है, और जो पाँच साढ़े पाँच लाख वाला है वो उसमें चालीस नब्बे है। इस तरीके का ये बारह जीबी का ग्राफिक कार्ड है चालीस अस्सी वाला, वो इसके अंदर लगा हुआ है, और वहीं पर ये करीब करीब जो है साठ सत्तर हजार रुपये कम हो जा रहा है। उसके बाद चार लाख रुपए के आसपास में जाएंगे तो आई सेवन थर्टीन जनरेशन का मिलेगा, और इसके अंदर भी एनवीडिया जियो फोर्स आरटीएक्स चालीस अस्सी जो है ग्राफिक लगा हुआ है बारह जीबी का। तो इस तरीके से laptop है बड़े ही महंगे, चार लाख से लेकर के साढ़े पांच लाख के आसपास में। तो ये सारी चीजें हैं, है तो सारी कुछ अपडेटेड बिल्कुल भी, लेकिन नॉर्मल लोगों के बस की बात नहीं है, लेता ही कौन है। जिनका इस प्रकार का रिक्वायरमेंट है, पैसे की कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो अलग बात है, लेकिन हमें तो जानकारी चाहिए थी जो हम लोगों ने लिया और हम लोगों ने समझा कि आखिर में ये महंगा क्यों है। तो ये महंगा एक्चुअली है क्योंकि वो सारी चीज़ें बहुत महंगी हैं। तो दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।